नमस्कार जैस्वामिनायान आजनू पेढ़ना पुस्पक एक सुफी शंत अने जेनी एक कहानी एद लेगे एमना द्वारा खेहवायेली एक सुफी कहानी एक आहनी मा एव के एक राजा जेचे पोताना वजीर ने कोई कारणों शर एने केद मा लेजे अने जयरे हे पोताना सैनीकोने वजीर ने लेवा मांटे मोकले जे तेरे ए वजीर ने लई अने एना घरे थी एने पकड़ी एने केद खाना तरफ एने लई जवान होई छे आ समय दर म्यान ए वजीर ने जयरे पकड़वामा आवेचे त्यारे वजीर पोतानी पत्नीने कानमा कहीं कहाँचे अने ए वजीरने एक कगन चुमी एक मोटो मिनारो अने ए मिनारानी उपर जया कोई न पोहँची शके एवी जगियाए जन्म टीप शुधी ए मरे त्या न बहुँ होस्यार छे ककति एक कानमा न जे वाद एनना पतिये खीदी छे ए प्रमानी राद पड़ी औने एनी पत्नी त्या ए मिनारानी न जीक आवी मिनारो गऊँचो छे अटले कोई रीते ए मिनारा पर्थी एनो पती कोई शामान्य रीते नीचे कुदी अने भागी शके एवी कोई रीत पण न थी त्यारे बहुँ सरस रीते एनिक पत्नी जे छे ए वजीरनी पत्नी ए एक कीडा ने पकड़ी लावी अने एक कीडा ने ए मिनारा नी उपर तरफ चड़तो होए ए रीते एने राख्यो अने एक कीडा ना आगड़ना भागमा जी स्पर्शक होए एले के जेने आपड़े मूचो कई है तो ए मूच नी आगड़ना भागमा एने थोड़ू मद लगा विए जेना कारणे कीडा ने ए मुधनी जे स्मेल छे एना कारणे ए नीशामा ए उपर ने उपर एक कीडो चड़तो गयो पाण पत्नी बहु होस्या एकले पत्नी ए एक कीडा नी पगनी साथे एक पातडो रेशम नो तात्नो बांधियो अवे ए तात्नो बहु लांबो जेटलो मीनारो एटलो ए तात्नो लांबो अवे आ तात्नानो कोई वजन न थाए एटले कीडो तो तीमी दीमे दीमे उपर नी दीशामा मद छे एव मानी एने चड़तो गयो चड़तो गयो आम करता करता ए बराबर मीनारा पासे जया उपर पोचो एकी देला समय प्रमाणे ए एना पत्नी ने जे कानमा वाद कही थी ए प्रमाणे एना आ कीडो छे बराबर उपर पोचो ए समय एनो पती वजीर जे छे ए त्या हाजर आन उपर एनी बारी पासे ए बराबर जे जोवे खेचे किडो एने पकड़ी लिद तो जेवो किडो पकड़ायो साथ हे रिसम नो two पकड़ायोव । एस रिसम ना दोराने जयर एने पकड़ parlे ψयो ये रिसम ना दोराने दीने ओपर तरब खयंचो, तो येनी साथे पातड़ी इनी सुस्तर नी दोरी बांदेली इस उत्तरनी दोरी ने दिमेदी में उपर खेची 300 फूट उचो आया मीनारो हतो एडले दिमेदी में दोरी ने खेची एनी नीचे थोड़ी जाड़ी दोरी हती ए दोरी खेची एनी नीचे थोड़ी एथी वधारे जाड़ी दोरी एम करता करता ए दोरी पूरी छाई लेनी साथे साथे एक दोरुडू पातणू वत्तू ए दोरुडू खेचाई वट लेनी साथे बहु जाडू दोरुडू खेची अने ए दोरुडाने उपर सुधी बांधी अने ए वजीर त्या मीनारा उपर थी दिमे दिमे दोरुडानी मित्रो, आ वात बौस सहज अने नानी छे, आ सुफी कहानी छे, पण आ कहानीनों मर्मजे छे, ये मोव उचो छे जिवी रीते, आपने कहिए के वजीरने केद माथी मुक्त तो थयो, पड़ एने मुक्त थवा माटे, नानकडू एक धागो जो एना हाथ मा आवी गयो शुन, एनी साथे जे एने पकड मेडवी छे, अन ए धागा थी दिमी दिमे मोटा, दोरडा शुदी ए पोता ना जीवन मा जया मृत्यू दंड थवानो होतो, ए मृत्यू दंड मा थी पण पोते भागी छूटियो, अन ए मा थी पणे मुक्त थयो, तो आवात या सुदी आपने लेजाए, का आपना जीवन मा कोई एवी नानी एवी खटना होए, कि ए नानी एवी बाबत ने, एवी बाबत कि जे आ आपने जीवन मा क्याकने क्याक एवी शफरता तरफ लेजाए, एवी बाबत ने जो आपने पिक करता पकरता थाईए, तो एवी नानी पन बाबत आपने जीवन मा क्या आपने शफरता सुदी लेजाए, अने जो भक्तनी रीते आपने वात करिये, तो नानू येवी भगव पन्नू नाम होय छो एने पण आपने पकड़ता थाई जीए तो ए नानकडु नाम पड़ आपने भगवान सोदी लेई जै तो आ जीव इश्वर सोदी पाथ तो थाई जै अन्ने जीवन नी हरेक बड़नी हरेक बावत नी वाद करता होई तो आपने अपने आप एला वजीर आनी जेम नानकडु दोरो पड़ ए जीवन माथी मुक्ति अपावतो होई आँ आपने पड़ आ नानी एवी कहानी माथी खड़ो बदो आपने बोध पामनी शके अस्तु जैहिन जै भारत